दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है किडनी खराब होने से बचने की कुछ ग्यारह टिप्स। दोस्तों, बीमारी आती है और बीमारी आने के बाद वो दुख तकलीफों में ज़िंदगी गुजरे तो उससे अच्छा ये है कि हम जो हमें परेशानी किडनी या और भी समस्या किडनी से मुतालिक, तो उसके बारे में हमें अच्छी तरीके से नॉलेज हो या जानकारी मिले, जिससे कि हमारी किडनी डायलिसिस होने से हम बच सकें या हमारी किडनी फेलियर होने से हम बच सकें या और कोई ऐसी समस्या हो जिससे हमारी किडनी ख़राब होने के चांसेस हों। तो उसी सिलसिले में हम आज आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों, इससे पहले हमने ये वीडियो बनाई है और आपने अगर ये वीडियो नहीं देखी तो आप इसको देखिए। मिलने वाले थे एक मित्र जिनको kidney infection होने की वजह से उनकी हफ्ते में दो तीन बार उनको डायलिसिस होती थी और आप शायद देख रहे हो मेरे पीछे यहाँ अक्सर उनको डायलिसिस हर हफ्ते होती थी, दो तीन बार हफ्ते में। तो दोस्तों, उससे दिक्कत ये थी कि बहुत ज़्यादा उनकी जो किडनी ख़राब हो चुकी थी और किडनी ख़राब होने की वजह से उनको डायलिसिस पर रखा गया था। लास्ट स्टेज दोस्तों यही होती है जब किडनी बहुत ज़्यादा डैमेज या बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो वो एंड में डायलिसिस के ऊपर ही रहती है और जब तक वो डायलिसिस हो रहा है तब तक आदमी की ज़िंदगी है और कभी भी उसके साथ कुछ भी हो सकता है बाय the way. और वही कारण और वही बात यही यही हुआ कि जो हमारे मित्र थे उनको आखिर ये हुआ कि वो इस दुनिया से रुखसत होना पड़ा इसी kidney infection की वजह से। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं और बताते हैं आपको kidney infection होने से बचने की कुछ टिप्स।
बीमारी और दवा की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हर व्यक्ति के शरीर में दो गुर्दे होते हैं, यानी कि किडनी, जो मुख्य रूप से यूरिया, क्रिएटिनिन, एसिड आदि जैसे नाइट्रोजन युक्त यानी कि वेस्ट पदार्थ को रक्त से छानने के लिए जिम्मेदार होती हैं, जो सभी शरीर के चयापचयन यानी कि उत्पाद को यानी कि all are product of metabolism in the body in और इस तरह मूत्र का प्रोडक्शन करती हैं। लाखों लोग डिफरेंट प्रकार के यानी कि विभिन्न प्रकार के गुर्दे की बीमारियों के साथ रह रहे हैं और उन उनमें से ज़्यादातर लोगों को इसके बारे में भनक तक नहीं है। यही कारण है कि गुर्दे की बीमारी को अक्सर एक साइलेंट किलर के रूप में जाना जाता है, क्योंकि अधिकांश लोगों को बीमारी का पता तब तक नहीं चलता है जब तक ज़्यादा रूप धारण नहीं कर लेता। जबकि लोग अपने रक्तचाप यानी कि blood pressure, high blood pressure, blood sugar और कोलेस्ट्रॉल के स्तर की नियमित रूप से जांच करवाते रहते हैं। वे अपने गुर्दे की किसी भी समस्या का पता लगाने के लिए आप रक्त में से एक सरल क्रिएटिनिन परीक्षा भी नहीं करवाते हैं। किडनी डिसऑर्डर की चेतावनी के कई संकेत होते हैं, हालांकि ज़्यादातर इन्हें अनदेखा किया जाता है। ये किसी और तरह की समस्या समझकर लोग कंफ्यूज हो जाया करते हैं। इसलिए हर व्यक्ति को बहुत ही सतर्क रहना चाहिए और किडनी डिसऑर्डर का कोई भी लक्षण देखने पर जल्द से जल्द कंफर्मेशन यानी कि परीक्षा, मूत्र और रक्त और क्रिएटिनिन की क्रिएटिनिन की जांच करवानी चाहिए। ऐसे किसी व्यक्ति को किसी नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए और अपने संदेह को स्पष्ट करना चाहिए। लेकिन अगर आपको high blood sugar, high blood pressure और ब्लड शुगर और मोटापा, मेटाबॉलिक syndrome यानी कि भोजन को एनर्जी में परिवर्तित करती ऐसी कोई समस्या हो, या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ हो, या किडनी फेलियर होने का पारिवारिक इतिहास है, या आप साठ वर्ष से अधिक उम्र के हैं, तो आज के युग में आपको नियमित रूप से गुर्दे की जांच करवाते रहना चाहिए। जबकि गुर्दे की बीमारी के निदान का एकमात्र निश्चित तरीका परीक्षा कराना है और इसी को लोग अनदेखा कर देते हैं। आइए दोस्तों जानते हैं यहाँ कुछ हम और इसके यहाँ हम आपको किडनी रोग के कुछ शुरुआती चेतावनी के संकेत बताने जा रहे हैं, तो आप हमारे वीडियो को गौर से सुनिए। दोस्तों, अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी सिम्टम्स अगर आपको दिखते हों या आपके शरीर में कुछ इस तरीके के महसूस होते हों, तो आप अपने डॉक्टर से मशवरा कीजिए। हम आपको इनमें से कुछ सिम्टम्स बताने जा रहे हैं। जो नंबर वन, अगर आपके पैरों में, टखनों में या एड़ियों में सूजन दिख रही हो, सूजन आ रही हो, तो ये भी एक kidney infection का एक संकेत होता है। Number two, peri oedema peri orbital oedema, जिसमें हम आपको बताते हैं ये एक इन्फेक्शन होता है जो हमारी आंखों के आसपास अगर सूजन हमें दिख रही हो या ऐसा लग रहा हो तो वो भी एक संकेत है kidney infection होने का। नंबर थ्री, यानी कि हमारे शरीर में कमजोरी महसूस होना, यानी कि गुर्दे की बीमारी का एक सामान्य लक्षण है। शुरुआत में अगर आपको थकावट हो रही हो तो आप इसमें भी एक ये संकेत यानी कि इन्फेक्शन होने का इंडिकेशन होता है। नंबर फोर, भूख में कमी, यानी कि यूरिया, क्रिएटिनिन एसिड जैसे विषयुक्त पदार्थों का जमा होने से व्यक्ति की भूख में कमी आने लगती है, ये भी एक kidney infection का एक इंडिकेशन होता है। दोस्तों नंबर फाइव है सुबह की मिचली या उल्टी, गुर्दे की खराब होने के शुरुआती लक्षणों में से ये भी एक संकेत होता है। अनीमिया यानी कि खून की कमी, खून की कमी हेमोग्लोबिन का स्तर गिरना शुरू हो जाता है और व्यक्ति पीला दिखने लगता है। बिना शरीर से खून बहा हुआ बहाए हुए ये गुर्दे की बीमारी के सामान्य जटिलताओं में से एक है। इसमें कमज़ोर और थकान भी हो सकती है। ये भी एक इंडिकेशन होता है kidney infection होने का। नंबर सेवन, पेशाब करने की आवृत्ति में परिवर्तन हो सकता है, जैसे किसी को अपने मूत्र उत्पाद पर बहुत सावधानी से ध्यान रखना पड़ेगा। उदाहरण के लिए रोगी के मूत्र उत्पाद में कमी हो सकती है या उसे अधिक बार बार पेशाब करने की आवश्यकता महसूस हो सकती है, विशेष रूप से रात में, जिसे रात्रि चरण कहा जाता है। ये एक चेतावनी के संकेत हो सकते हैं kidney infection के। नंबर एट, मूत्र में झाग या रक्त का होना। पेशाब में अत्यधिक झाग मूत्र में प्रोटीन की उपस्थिति को इंगित करता है।
और जो सामान्य परिस्थितियों में होना चाहिए। जब गुर्दे का फिल्टरिंग तंत्र क्षतिग्रस्त हो जाता है या क्षतिग्रस्त हो रहा होता है तो प्रोटीन रक्त यानी कि ब्लड सेल मूत्र से रिसने लगता है। गुर्दे की बीमारी का संकेत देने के अलावा मूत्र में रक्त यानी कि ट्यूमर, गुर्दे की गुर्दे में पथरी या किसी भी तरह के इन्फेक्शन के संकेत दे रहा है। इसलिए आपको इस कंडीशन में नेफ्रोलॉजिस्ट से आवश्यक मिलना चाहिए। नंबर नाइन, सूखी या रूखी त्वचा। सूखी और खुजली वाली त्वचा गुर्दे की बीमारी के एविडेंस होने के संकेत हो सकते हैं। जैसे जैसे गुर्दे की कार्य क्षमता कम होती जाती है, शरीर में विशेष युक्त पदार्थ यानी कि विषैले पदार्थ का जमाव हो जाता है, जिससे त्वचा में खुजली, सूखापन और दुर्गंध आना लग, आने लगती है। नंबर टेन नंबर टेन पीठ दर्द या पेट के निचले हिस्से में दर्द। पीठ, बाजू या पसली के नीचे दर्द होने की गड़बड़ी के शुरुआती लक्षण हो सकते हैं, जैसे कि गुर्दे की पथरी या या pyelonephritis. इस तरह के पेट के निचले हिस्से में दर्द यानी कि पेशाब की नली के इन्फेक्शन होने के संकेत हो सकते हैं। ये संकेत या तो गुर्दे और पेशाब की नली को जोड़ने वाली ट्यूब में पथरी उपस्थित होने के संकेत हो सकते हैं। Number eleven, high blood pressure. Kidney की बीमारी का एक लक्षण हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है। हाई ब्लड प्रेशर का निदान करने वाले किसी भी व्यक्ति को हाई ब्लड प्रेशर के किडनी एटोलॉजी का पता लगाने के लिए गुर्दे की कार्य प्रणाली की गुर्दे की पूरी इमेजिंग की डिटेल की जांच करानी चाहिए। लोगों को डायलिसिस या गुर्दा ट्रांसप्लांट से बचने के लिए हमारी इन बातों पर गौर करना या ध्यान देना। गुर्दे की गड़बड़ी या गुर्दे के फेल होने से बचा जा सकता है अगर चेतावनी के सिग्नल की पहचान के बारे में जागरूक होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा लापरवाही से आपकी जान को खतरा भी हो सकता है। तो दोस्तों ये थे हमारे इस वीडियो पे कुछ टिप्स। दोस्तों अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए thanks for watching my video and good bye.